ये गोली का शेल है गोली इस पे यहां आगे लगी वी होती है जैसे ही अंदर बारू थट्टा है गोली साथ सो आठ सो किलोमेटर के स्पीड से निकल के भाग जाती है इस शेल के पीछे देखिए यहां एक डाग है डाग क्या एक चोट है एक चमकती हुई चोट यहां पे आके हैमर टकराया हैमर टकराया बारूत फटा गोली गन में से निकली और किसी को जाकिल लगी पर यह गोली किसको लगी यह पता ही नहीं चला चूँके हमें यह शेल होटेल के एक कमरे में से मिलाता है कमरे में एक लाश पड़ी लाश के सिर में से काफे खून निकल रहा था और वो खून गोली लगने से नहीं निकला था किसीने उसके सिर पे इस फुल्दान से मारा था फुल्दान मारते ही तूड गया इतनी जोर से मारा फॉरन मर गई हो कि बिचारी पर अगर वो लड़की फुल्दान से मरी है तो फिर गोली किसे लगी और ये गोली चलाई किसने कमरे में ना तो गन थी और ना ही गोली गन नहीं गोली नहीं तो फिर कमरे में ये शलाया कहा से आपको विश्वास नहीं होगा वो बात सुनके जो हमें पता चली और जब पता चली तो सबने यही कहा गोली इसने चलाई थी इसने आप खुदी देख लीजे खुदी तो खुदी अपर खुदी जाओ प्लीज जाओ प्लीज जाओ प्लीज कमरे पर लाज की लाश पिलीए इस्टाफ वालों को इस लड़की का यह हाँ, हाँ लगता तो वैसे ही है, समझ बिन्या रहा है है, मारने वाना पूल्दान ऐसे ही छोड़कर क्यों पया? मतलब सर, वो आदमी से मारने के लिए था, उस आदमी को इस बात की जरा भी फिकर नहीं थी के, अगर उसके उंगलों के निशान इस फुल्दान पे मिल गए, वो पकड़ा जाएगा, हाँ, देख से, इस फुल्दान पर उस पारने वाली के उंगलों के निशान है भी या नही यह क्या है? वाइन की बॉड़री तो यह प्लेंग कार्ट्स लगता है यहां पर कोई पार्टी बाटी चल लेगी पार्टी तो शुरू होने से पहले ही खतम हो गई बेचारी को मार दिया किसी ने सर जो लोगा होंगे इसके साथ उन मैंसे किसी ने मार दिया होगा ऐसा हां अगर अब ही तक कोई बूचने कैसे नहीं आया किसे को शक कैसे नहीं हुआ उसके घरवालों को तो शक होना चाहिए था देखो जारा इसके परस में है कोई मोबाइफ़ फोन वगरा जब रानी जी ये कमरा बुक कर रही थी तब आपको पता था कि वो इसी शहर की रहने वाली है हाँ कौन कोन आय था रानी से मिलने सर तीन लड़किया ही थी उच्छे मिलने ये तीनो लड़किया एक साथ आई थी नहीं सर तीनो अलग लगाई थी और तीनो ने आकर एक है सवाल किया था कि रूम नंबर 203 कहां पर है रानी से मिलने रानी इसी शहर के रहने वाली है? तब यहाँ, वो खिल के कमरे में क्या कर रही होगी? एंच अन्दाजा ठीक ता सू रिसेपशिनिस भी यही कह रही है जी Rani ने ये कमरा ήखए एक किटी पार्टी के लिए बुक किया था। किटी पार्टी के लिए और कॉनपर आया था यहापर यहीं। सर अ,... इसके सथ और तीन लड़कियाँ थी अच्या एं तीनों लड़की को होटल में आते जाते हुए इम आते जाते हुए? सब मसूं सिर्वा बाइयन कउखे देखा लिकिन जाते हुए नहीं देखा सब्सक्राइब उसे तो एं तीनों की शक्ल भी ठीक से याद नहीं है इसका मतलब खोन तो इन तीनों लड़कियों में सही किसे ने किया है नहीं तो भागती क्यों? किसी को बुलाती, अल्ला मचाती तीन लड़कियां गड़बर है अभी ये गड़बर है गड़बर तो है सर रिसेप्शनिस के पास इन तीनों लड़कियों के नाम और पते तक नहीं है सर ये डाइरी में यहाँ पे चार लेटर्स लिखे हुए आर सी पी एन ये उन लड़कियों के नाम होंगे सर किसे कितने पॉइंट्स मिले क्या स्कोर हुआ आप वो लिखते हैं न आर तो ये रानी है बेचारी सी पी एन क्या हो सकते है नाम ये सर इसे के मुबैल से ढूंटे है किस-किस लड़कियों के नाम सी पी और एन से शुरू होता है देखो दरा फ्रेडिक्स ये सारा सामान ध्यान से एविदेंस बैंक में रख लो और फॉर इन से के लड़ में पेच दो और अभी जी देखो कुशिश करो फिंगर प्रेंच उठाने की स्नोट पैट से साँ मिलगे साँ तिनों अलट इवे नाम ये गए हैं सी से है चांदनी सी से है प्रीती और अर एन से मेधी से ठूंडो इन तिनों और ले के आओ प्योरो में ये एक किटी पार्टी किसने रखी थी ने रखी थी रानी ने तिर क्या हुआ तुम गई होटल हाँ मैं गई थी होटल में करिबन करिबन दो बचे फिर क्या हुआ पता रानी मरी कैसे आप आप मुझसे क्यों मूच रहे हैं मुझे क्या बता मैं मैं तो जैसी कमरे में गोसी मैंने रानी के लाश दे की थी परश पर फिर मैं इतना गबरा कही कि मुझे कुछ नहीं पता दुरवाजा खुलावट? हाँ मेरा मतलब है जैसी मैंने खट-कटाया अपने आप खुल गया अंदर कोई था? नहीं कोई नहीं ठीक से याद करके बताओ कुछ देखा होगा तुमने वहाँ शाय मुझे कुछ याद थी आरह से मैं लाश को देके इतना गबरा गई थी याद करो जा जाओ ति Herrenह रूच आप करें खच bıसे रोचिया हदी मैं शाब रडडिया यह यह भुछ के चिराव था जिरी आरहा था किसी बस का टिके डाप किसी बस का था चाब मेरी ոे घरलिए वह लोगे यह एदर श्यापका तो मेरे देख रह देख कि कमरी का न मुझेटנה दूरा का? मुझे का कमरे का न मुझे एक जब एक जब सादा? एक राखम रिवजें सब्कुछा हटा कमरे का दूरा का न मुझे जब मुझे करेदा उसने दर्व बंद किया स्बक्तार मुझे की करे दूरा है? आएट कर दो लाज है? दिया खिर खुब दो खुब दो खुब एचाए नगे है तुमने दर्वाजा बंगे ता? कुछ आद है? घड याद नहीं तो नहीं दो खुब रहे हैं अच्जान आच से आच पर्फ एक देखने करने मेरा भूत तरनी ऐला भी एक कैसा? ऑर इजैता इस है, प्रख एक भी आग डिग जा ट्सा है मेरा बहेता है, बहुता हो Beatles है भाफ च्यादर है में तुम्हें तुम्हें और श Вас आताओ कम शायों चाहिन के बात्रूम में बात्रूम उन्राइब यह जिए जए निए तुम्हें एंड़ से रखण दिए रखण का वावाद कर रखण चौनम में ड़ाँ तो बात्रूम है विर जाए नहीं है यह प्राइब रानी का दुश्मन ने तुम एड़ उसका खून क्यू हुआ अच्छा, यह बता यह रानी का पती तापर है ताप यह रानी का पती सब उसके अपनी पती से बिलकुल नहीं बन्ती थी यहाँ तक ही बोल्चाल भी नहीं थी यापस में बन्ती नहीं थी मतलब? सर, उसके पती उस पर शक करते थे और कही बार उस पर हाथ भी उठाया था उनोंने रानी का पती उसे मारता था? जी, मुझे तो लगता है कि उसीने मारा होगा उसे अच्छा, अबर हमें तो लगता है कि रानी का खूब तुम तिनों में से ही किसी ने किया है जल में कमरा बुक्किया कोछ समाल लेके नहीं आई सिर्फ एक पर्स लेके चली आई क्या होगा क्या होगा यहां पर वे एक छोटी सी छोटी चीज पर भी नजर लखो सर एक छोटा सा बाल भी मिल जाए ना तो हम खुमी तक पॉँच सकते गोली कर्शल मतलब सर यहां पर गोली चली है गोली चली अगर यहां पर तो फिर लगी किसे यहां पर कहीं और तो खुन दिख नहीं रहा यहां पर गोली चलने की आवाद सोनी किसी लिए सर अगर ऐसा होता तो यहां पर हंगामा हो जाता मालुम है अंगामा हो जाता है यहापे खुन हो गया और आपनों को पता भी नहीं चला सर क्या भी अगर एक पिस्टल से भी फायर किया गया हो तो गोली का शेल वहीं पे गिरेगा जहाँ पे फायर किया हो, राइट तो सर अगर यहाँ पे ऐसा लगता है कि फायर किया ही नहीं हो यह मैं भी सोच रहा हूँ कि अगर फायर नहीं हुआ तो फिर यह गोली का शेल हो यहाँ पे आया कहा से सर शायद ऐसा भी हो सकता है कि गोली किसी और जगे पे चली हो और कोई इस शेल को इस कम्रे में लेके आया हूँ हो सकता है हो सकता है और ये भी हो सकता है कि शायद ये गोली पिस्टल में से नहीं रिवॉल्वर में से चलिये है रिवॉल्वर में से सर? हम् गोली रिवॉल्वर में से चलिये और चुकि रिवाल्वर में जब गूली चलती है तो शेल रिवाल्वर में इसे गिरता नहीं, उसी में रहता है तो शायद ये शेल एक रिवाल्वर के साथ इस कमरे में आया है मतलब सर इस कमरे में एक रिवाल्वर भी था? तो सकता है अगर सर रानी का खून तो फूलदान के मारने से हुआ है ना सिर पे फूलदान मारने से हुआ है पर शायद इस कमरे में एक रिवॉल्वर भी था आदया बसका टिकेट नहीं बसका टिकेट तो नहीं मिला पर एक गोली का शेल मिला है हाँ, शायद रिवल्वर का है नहीं, रिवल्वर तो अभी नहीं मिला है वजुँँझे को तो मुझे दो-तीन दीन को बस फिर मैं बताऊँ का, इस खुँँए का I have done ज़ा तो या तो लफमें यह गुंगा रहेगा, यहा रहांगा, बस सरसरसर वो आप कहह रहते हैं ना कि इस लश के सर पे चोट लगी है इस वास पर जो हमें खूल मिला है वो भी इसी लड़की कर तो बात साफ है कि खूल इसी वास से किया गया तो फिर सर वो गोली का शेल? तो भी आउ उस शेल को तुम लेब में लेके आओ फिर देखते हैं तारीका, क्या इन तीनों मेंसे किसी के उंगलियों के निशान है इस वास पर? नहीं सर, तीनों मैंसे किसी ने भी वास को हाथ नहीं लगाया तो फिर इसने मारा किसने? देखिये सर, हमें जो कुछ भी पता था हमें आपको बता दिया है तुम तीनों के अलावा और कोई भी नहीं गया था उस होटिल के कमरे में लेकिन हमारी हूंग यू कि निशान थोड़ी ना है उस वास पर देखिये, देखिये मैंनी कुछ ने किया है अगर कोई टेस्ट पचा हो तो मैं तेयार हूँ किया मतला में तुम तुम चाहिए अश काया है मानतों सर हम से गलती होगई कमरा देने से पहले हमें अच्actor है बात कर लिनी चाहि Board कर लेनिज रानी मेडम से परसर मेरा दावा है कि गोली यहाँ पर नहीं चली है तो फिर ये गोली का शेल यहाँ पर आया कैसे है शायद रानी मेडम अपने पर्स में लाई होगी क्या फिर रानी के पास एक रिबॉल्वर होगा यह बता इस कमरे में से कुछ निकाला किया जी तुमने यहाँ इस कमरे से कुछ निकाला था सर में आया मैंने टेबल साफ की और वो गंदा टेबल क्रोथ पड़ा था जिसे में ले किया उसमें देखा था क्या था नहीं वह टेबल क्रोथ अभी का है लॉंडरी में सर चलो देखा सर ये वाला ये वाइट टेक मिन टेक आमें देखने दो सर ये वियर के बॉटल के टुकड़े हैं जो मैडम से टूट गए थी सर इसलिए मुझे बुलाया गया था टेबल के कपड़े बदलने के लिए मैं सर ये बॉटल के टूटी नहीं बल्कि जान बुच के तोड़ी गए ताकि ये गने थीं Aaa जो ठिकाने लगाई चाह सके तो, अभीजीद न तो कमाल कर दिया आखिर गन ले ही आई अरे, डॉक्टर तारिका, आप खह रही हैं तो कमाली होगा, वरना ये तो मेरे लिए छोटा मोटा कामी है लो भाई, तो कमाल कर दिया अभीजीद, तुमारा प्रमोशन फटाद वाई सर्, एक निशान में लाई गन पेस के हूँ तारिका एक काम करो इन तीनो के उलियों के निशान लेकर देखो मैच होता है इस निशान के साथ जी सर्थ अब बताओ, आप में से किसने गन चुपाई थी बोलाओ सर्, मैंने तो जिन्दगी में कभी गन देखी भी नहीं अच्छा इस गन के ओपर जो उलियों के निशान है वो इन तीनों मेंसे किसी के नहीं है क्या तो फिर सर्, कमरे में गोली कशल लाया कहां से अच्छा अच्छा जरो फिंगर्परिंट देना थो जी सर् यह क्या है अच्छा इस फिंगर्परिंट पे तो लाईन है, स्कार है जी सर्, रखता है एक गोली चलाने वाले के उंगली में एक कुई स्तार है कटने का निशान? कहां दीखा था मेनी यह एक मिनट में देखू यह देखू भाग राणी की उंगली? तारिका, तुमने लाश के उंगली के निशान लिये न, जी सर् जलो, मैच करके देखते हैं, बस यह निशान इसी की उंगली का है और नहीं जी सर्, यह रानी की ही सकार वाली उंगली का निशान है इसका मतलब गोली रादी नही चलानी नहीं चलाई तरफ।। तरफ रानी नही चलाई थे। सर ये मेरा तो पूरा दीमाग घूम रहा है। अगर ये रानी मर्शुकी है तो फ्रिये ये गन केसे चला सकती है, तुछ। अ़र फ्रेडी ये गोली उसने मरने से पहले चला ही होगी हम नबंचल में अजने से पहले हैं अब हुटल में आने से पहले गोली चला ही होग फिर एक रिवालवर है गोटल के अंदर किसी तरीके से शेलगिर गया हो गोटो एक घृडरीग्स पुरहानी के पती का कुछ पता कहां है ची कहिए ये रानी का घर है न हाल लेकिन कमाल है रानी का शहर में घर होते हुए भी उसे होटल का कमरा बुक करना पड़ा होटल में ये अप ये नहीं क्या कहा रहा है होटल ब्लू पड़ाडाइस कल दो बैर को रानी ने वहाँ पे कमरा बुक किया तो केटी पाटी हाँ बताया था उसने मुझे तो रानी ने ये नहीं बताया कि कोई उसका खोन करना चाहता है ही ये आप क्या रहाँ वो दो बहर से यहां नहीं आई है, तो आपने कुछ ने किया? पता लगा लगाने की कोशिश ने की, काह है वो? यह मैं वो, मैं? यह मैं मैं क्या लगा रखी? अटल के कमरे में किसी ने खोन कर दिया रानी का? क्या? रानी? तक खोन? अबे! क्या हो रहा है? कुछ पता जगा? यह सावी तक से कुछ नहीं, मैं रानी के आसपास देने बाले लोगों से पूछ साच कर रहा है गुट छे, पार्किंग लोट अटेंडन का ओन है? जी साब छे, रानी मैडम, जिसका खून हुआ था तो जब गाड़ी पार्क कर रही तब आप पार्किंग लोट में था जी साब, मैं ही था साब तो रानी में सब कुछ आजीप से थी जीप से थी जीप से थी साब तक रानी के गाड़ी अभी भी पार्किंग लोट में था अच्छी तरसे जाकर चेक करो वीक्ति आज़ा शुरू आज़ा इसे जसाओ, अवाजी खुलाव और ये जब खोन वार्याम का तब दोपेर का वक्त तो दोपेर को आप्सभी लोग यही पर थे को जाते उए या उसके कमरे से किसी को आते वे देखा आप लोगों ने कि अपने कम्रे में था मैं भी शाम करिब उसी वर्थ किसी के पैरो की चलने की आवाज आई थी मुझे हाँ, और कुछ सुना, पैरो की आवाज पाच्छे कदम तब तो मुझे सुना ही थी और उसके बाद आवाज आनी बंद हो गई चाहा, आपका कमरा कॉमसे? जी, वहाँ पड़ दो, ये वाद टी, शी, वाज रा आनी का कमरा? रानी का कमरा ये पाच्छे कदम, अगर वह आदमी लिफ्ट लिए शीलव तक ग गया उगा सर्फ, तो कम से कम उन He was 15-16 कदम चलना पो लेगा बातज्ड़ बद rozpंब वाद गई हो गया, तो फिर वह आदमी आ अखिर गई होगै अब जीट छे कदम एक दो तीर चार पाच छे सर इसलिए खोनी को सीड़ी या लिफ्ट तक जाने के जुरत नहीं पड़ी क्योंकि छे कदमों में वो यहां इस कमरे में खुश किया यस कौन रहता इस कमरे में? तर को धुरुप नाम का अजनी है जो कल रात भार गया था और अभी तक नहीं लोता है अब मैनेजर तुम तो कह रहे थे कि सभी लोग यहां गए तुमने पूछताज करने के भी कोशिच नहीं की चफ्राप, खुलो दर्वादा सर यह यह रहे उनकी काव कुछ बदू आरिये फेडी? हाँ सर पर्फ्यूम की खुश्बू के साथ साथ बदू भी आरिये साथ मैसा लगता है किसी ने कार में मच्छर मानी की दवाई छिड़क दिया अजिस्तर, कार में तो रानी बेटी हुई थी रानी के मूह पे किसी ने कैसे माली हुगी यह मच्छर मानी वाली दवाई काद यह रानी यहां होटल में आने से पहले एक मेलेट, याँ किसी भी चीज़ को हाथ मत लगाईए, अब प्ली जरह दूर खड़े हो जाईए, वेक, याँ कि हर एक चीज़ से फिंगर प्रेंट जुठा लो, हर एक चीज़ से, अब जरह या रहने वाले आदमी का नाम और पता दीज़े, जी सर्थ, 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 जब मुंसिबल कॉर्पेशन में जाके पुष्टाच की, तो पता चला कि पिछले दो दिनों में, करीब चालीज जगों पर मच्छर मारने के दवाई स्प्रे की गई है, इसका मतलब है ये, रानी इन चालीज जगों में से, किसी भी एक जगे पर हो सकती है, हाँ सर्, तो पता कै किस जगे पर गई थी, कहा गई थी? सर्, इन चालीज जगों में से, एक ये, केकी नगर है, जो रानी के घर के और उस होटिल के बीच में पढ़ता है, जहां पर रानी का खुण हुआ सर्, इसका मतलब के टी पाटी में जाने से पहले ये, केकी नगर गई होगी होगी, सर्, ये द्रूम नाम के आदमी ने अपना नाम और पता नकली लिखवाय होगा है, सर्, नाम नकली मतलब सर्, करवड? शायद इसी आदमे ने रानी का खुण किया होगा, सर्, हाँ, तो एक एक काम करो, इस द्रूम के अंगलियों के निशान जो हमें पोटिल के कमरे में में मिले देखो वो हमारे पुलिस रेकॉर्ड़ में हैं क्या, हो सकता है इसने पहले भी कोई खून किया, सर्, पर दयार, सर्, इस केके नगर में जाओ, वापर रानी के फोटो दिखा, देखो खुछ पता चलता है क्या, सभी दुकानवालों से पूछ लिया, सर्, अगर ये लड़की दो, तिन दिन पहले यहां आई भी होगी, तो कौन याद रखेगा, सर्, यह बात तो है, प्रेट, एक बिल्डिंग बची है, सर्ण यहां भी पूछ लेता है, आजब, आज़रा कम करो, कौन, कौन है, सी आएडी, कहां, कहां सी आएडी, हम, आप, नोस्ते साब, क्या बात है साब, ज़रा फोटो देखो, इस लड़की को इस इलाके में देखा था, दो दिन पहले, यह तो रानी मेम साब का फोटो है, सर, तुम इसे पहचानते हो, जानता हूँ, आप भी क्या मजाग करते है साब, रानी मेम साब हमारी बिल्डिंग मे तो रहती है, रानी इसी बिल्डिंग मे रहती है, हाँ साब, तो रानी तो अपने पती के साथ कही और रहती है, नहीं नहीं साब, रानी मेम साब इसी बिल्डि करें देखान। वेड़ी देखा दिख़ाया है सर खुन तो दिख रहा है वकर लाश कहा है लाश तो कहीं दिखनी रही सुखावा खुन है असर रखता है यह गुना आज नहीं हुआ है शयद एक दो दिन पहले हुआ होगा पर यह खुन है किसका रड़ी घर को अची तरसे देखो करेंगों लाश अभी भी घर में तो हो रही है यह सर तुम लोगोंने कोई चीकनी चिलनाने की आवाज नहीं सुनी सर पूरा घर देख मारा सर लाश वाश कुछ नहीं है तुम पेन देख रहा ओद यह यह अदमी कॉन है रड़ी की साथ यह राने जी के पती है अज्यास स्हाब यह रानी का पती तुम चश्मा बेंजो क्या अ नहीं सर अरे रानी का पती अनूज है अजै नी समझे यह देखो यह है रानी का पती आनुच यह कौन है साब इन्हें तो आज मैं पहली बार देख रहा हूँ रानी अपने पती के साथ रहती थी ना यहाँ पर जी पती के साथ ही रहती थी पर ये वाला पती नहीं अजय साथ के साथ रहती थी रानी के दोदो पती पेड़ी, जरा अनुष को फोन लगा, उसर यहां पुला, उच्छे तो सही उससे, कि वो रानी का पती है या कोई और? सर, फोन उठा नहीं रहा है सर अच्छा तुम्हारे पास इस अजय का नंबर है? जी, एक मेर सर, 102098716 यह लो सर, इसका फोन तो स्वीच ओफ आ रहा है सर ओ, एक पती का फोन लगने रहा है, वो उठाने रहा है और दूसरे का स्विच टॉफ आ रहा है तुमाल हो गया सर, सर, दूसरे होटल के रूम के फिंगरप्रिंट्स मैच हो गए है सर किसके है उगलियों के निशाद? सर, यह देखिए, रॉबिन नाम है इसका रॉबिन? पहले भी दो-दो कुन कर चुका है और पासी भी थी से और लिखाए कि कोर्ट में वकिल ने थाबित किया कि उसकी दिमागी हाला ठीक नहीं थी और उसे असाइलम में भेज दिया गया बास, ऐसी खबर लेकर आँ जैसे सुनकर अभी जी तो गाना गाने लगेगा अरे, सिर्फ मैं ही क्यों? बाई यह, जो उगलियों के निशान तुम होटल के कमरे से उठा कर लाए थे ना वो मैच हो गए मैच हो गए? किस से? फुल्दान से उस फुल्दान से? जिससे रानी का कतल हुआ था इसका मतलब खून करने के बाद, वो सीधा उस कमरे में गया सारूंकी, अब मैं भी तुम्हें एक ऐसी खबर सुनाँगा जिसे सुनकर तुम नाचने लगोगे अरे तो बास जल्दी सुनाओ ना मैं तो नाचने के लिए कब से बेताब हूँ सारूंकी, पुझे उंग्लियों के निशान मिले है न, वो एक खूनी के है जो पहले भी दो दो खून कर चुका है और जिसे दिमाग की बिमारी है ओ, ये बात है सर्फ, और ये भी लिखा है कि ये अदमी असाइलम से भागा है सर्फ और इसके पास होटल मे रहने के लिए पैसे का से आया हूँ किसी ने दिय होंगी या पर इसी से लिय होंगी बस ये खून किसी ने करवाया सर्फ, रॉबिन को नाइट क्लब्स और डिस्कोज में जाने का बहुत शॉक था सर्फ और आखरी भार भी उसे एक डिस्को में ही अरेस्स किया गया था सर्फ ओ, डिस्को में देर आदेर क्या? रानी के पती के फोन का पता चल गया? सर ये पोन अजे का है ये यहीं पे बताया था वाइल कंपनी वाले से बताया था के फोन यहीं कहीं है सराज सराज चलो दूढ़ से यहां तर से कोई नहीं दिख रहा है एक दाम करोग सर्फ मेटर डिटेक्टर ली करोग सर्फ सिंगनल यहां से आदा सर्फ सर्फोन के साथ बैठर पिकाड़ किया है समीम के अंदर खुद का देखते है इतनी बड़ी भूरी यह भूरी नहीं है कुछ और भी है इकालो इसे बाहर वे खीचोंसे यह यह अवाल ले लो ले लो उतकी संभाल के अरखो माइ गॉड़ यह तो अजे है हाँ यह ते किसा है कुली मार के खून के अजे अभजीत कहीं अजे अजे कि रानी नहीं इसका खून कर दिया और फिर वो होटल चली गई सुर रानी ने इसका खून किया अपरी होटल गई किटी पाटी के लिए वहाँ पर किसी ने रानी का खून कर दिया पर मेरे समझ में यह नहीं आ रहा है कि उसका असली पती है कौन यह अजे यह वो अनुच रानी और यह अजे यह दोनों तो मर चुके अब बचता है वो अनुच सर उसनुच की चोच खोलनी पड़ेगी फ्रेडिक्स वेक, तो घर के पीजे के तरफ जाओ देखो, भगने का कोई रास्ता है क्या चल्दी वेरो यह संत मैंने किसी को नहीं हमारा यह मैंने किसी को नहीं हमारा तो पर्म जूट क्यू बोला तुमने हा? कि तुम रानी के पत्ती हो बोला हा इस आप गलती हो गई सार बहुत बड़ी गलती हो गई मैं किसी का पती पती नहीं है बोई फेंड हूँ सिर्फ बोई फेंड हूँ मुझे क्या पता था कि नानी कोट दू के रजिस्टर में जाकर मेरा नंबर और अड्रेस दिखवा देगे बहुत बड़ी बेवकूफ थी हो अजय का खुन तुम दोनोंने मिल कर किया है ना? तरही सर्, बेजर रही है वो खुद तो राणी के हाथ से राणी के हाथ से अंजाने में हो गया था सर् आज का सबसे बैतरी निजो अभजित मैंने तो सुना था कि लोग अंजाने में गिरते हैं, फिसलते हैं, चोट लग जाती है अगर अंजाने में खून कुछ भी हो सकता है सेर, आज कल कुछ भी हो सकता है अजय को इन दोनों के अफेर्स के बारे में पता चल गया होगा तो खून कर दिया इन लोगा तूम कहा थे जब रानी ने गोली चलाई सर उस वक्त मैं अपने घर में था सर फिर शूर तही सर मैं जूटने बोल रहा सर मैंने तो अजे की लाश को सिर्फ जमीन में गाड़ा सर और कुछ नहीं किया सर मैंने और कुछ नहीं किया अजेए की लाश को तुमने जमीन में गाड़ा अच्छा और फिर उस आदमी को किस ने बेजा रानी को मारने के लिए वोड़न में मैं तो रानी से प्यार करता था सर मैं भेंके भेजने लगा किसी को तुमने ने बेज़ा तो उसे हाँ? तरही से अट्रे हलो? क्या? रॉबिन मिल किया है? कहाँ? रानी को क्यो मारा तुमने? रानी? यह रानी यह? यह बोल क्यो मारा इसे? वान मिनिट यह सर यह तो पूरा पागल है सर अभीजित कई ऐसा तो नहीं कह रहा है कि इसने पैसे लिए रानी को मारने के लिए किसने पैसे दिये थे? मुझे पैसे दिये थे बंदर ने साप ने और बिच्चु ने तो बिच्चु ने पैसे दिये दो तुम्हें? किस बिच्चु ने पैसे दिये थे? मेरा हाथ गंदा कर दिये सरी इसमें तो बिच्छू बनाया है इसने बिच्छू एक मिनिट अब कुछ समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है ये किस बिच्छू बंदर और साप की बात कर रहा है ये चाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचाचा कि आतकते हैं और ने उन्हें कि मॉख निद्या है अ कि इसमें इंदल्स भीया इसके आरे वे आप लग यहाँ हाँ हम लोग सर अच्छा अच्छा आप आगए मैं आपको फोन करने वाली थी सर देखे ना यह यह आपी जबर्दस्ती मेरे घर के अंदर गुसाया सर अच्छा पर यह आद भी तो कह रहा था कि तुम तीनों ने पैसे दिय थे से रानी का खून करने के लिए क्या......ए इसने आप Do the minimt made 그럼とかaremos यहाँ कि वThe थे मैं अच्छा आहाँ franc만 तूमान सब्सक्राइभ है प्लिए यहाँ सर जैसे इस इस रानी को मारा ता बेसे मुझे भी बारता लेगा है अच्छा राली balance Rana को यह premise जैसे रा नी को मारा ता एपिवे को अब बता तुमें कैसे पता चला कि रानी को इस नहीं मारा ज्यों माफ कर दीजी सर्ड, हम लोग अरे जान कुछ कर कुछ भी नहीं किया, रानी तो हमारी दोस्ती, आप उसे बारना नहीं चाहते थे नहीं मारना चाहती थे तो भी रॉबिन को पैसे क्यों दिये थे रैनी का खून करने के लिए सब हमने तो पस दराने के लिए पैसे दिये थे हमें क्या पता था कि वो उसे मार डालेगा सिर्फ दराने के लिए सतर दरहसल वो हम चारो सेलियों ने मिल कि यह फैसला किया था कि हम 25 िरपिय जमा करेंगे और वो पैसे जमा कर कि हम एक बुटीक खोलेंगे हम ने फैसला किया था कि Пैसो का हीसाब किताब रानि देखेगी तो पने हत्से के 25 िरपिय से दे दिये पिर फिर क्या हुआ? इतना सारा रुपिया देखकर उसकी नियत खराब हो गई और हम सब का रुपिया लेकर वो अपने बॉइफिंट के साथ भाग जाना चाहती थी इसलिए सर, हमने अपने पैसे वसूलने के लिए ये सब किया अमें क्या पालब ता कि ये पागल उसको जाके मार ही देगा रॉबिन को तो सजा मिलेगी ही मिलेगी लेकिन रानी के खून के लिए तुम तीनों भी जिम्मेदार हो झालब तीन के लिए वसूलने के लिए लिए जागल तीनों थागल